Hello guys, welcome back to my YouTube channel study math 91 पे। तो कैसे हैं सभी लोग? हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बस पढ़ते रहिए, ठीक है। तो आज की क्लास बहुत बेहतरीन क्लास होने वाली है। जैसा कि मैंने आप लोगों को कल बताया था कि UP होमगार्ड की भर्ती आने वाली है। मैंने सबको बार बार कमेंट सब लोग कर रहे हैं कि सर कब आएगी, कब से ऑनलाइन, तो मैंने आपको बता दिया प्रस्तावित है, ये कभी भी आ सकती है, ठीक है। जैसे ही चुनाव का रिजल्ट होगा तुरंत ये भर्ती आ जाएगी। तो उसके लिए आप तैयारी करना पहले से स्टार्ट कर दो। देखो आप लोगों के लिए मैं जितना भी पढ़ाता हूँ वो किस किस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो मैंने आपके लिए बता दिया आरपीएफ, RPF, UP police, ठीक है, <laughs> UP police, ठीक, और दूसरा तीसरा क्या RPF, UP police, SSC GD. चौथा क्या है, देखो SSC GD और होम गार्ड भी आ गई लो, ये बहुत जल्द भर्ती आने वाली है, इसके लिए आप इंतजार कर रहे होंगे, होम गार्ड, ठीक है। ये तीन चार भर्तियां, चार भर्तियों के लिए हमारी क्लासें होने वाली बहुत इंपॉर्टेंट है। सब में यही सिलेबस है, UP police, RPF, SSC GD, home guard, सब में मैथ सेम है, रीजनिंग सेम है और जीएस सेम है। सिर्फ फर्क क्या है, आरपीएफ में हिंदी नहीं है, बाकी होमगार्ड में हिंदी, SSC GD में हिंदी, पुलिस में हिंदी, ठीक है। तो हिंदी की क्लासें आपको डेली मिल ही रही हैं। बाकी मैं रीजनिंग और मैथ आपको कवर करा ही रहा हूं, तो रीजनिंग और मैथ ठोस रखो, इसके ठोस नंबर मिलते हैं आपको रीजनिंग और मैथ के, ठीक है। तो आज की क्लास में मैं आपको बताने वाला हूं साझेदारी Partnership के क्वेश्चन, ठीक है। बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, Partnership से। तो Partnership से किस लेवल के क्वेश्चन बनते हैं, कैसे कैसे बनते हैं, हर चीज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो क्लासें अगर आपने ये फॉर्म, ये तीनों फॉर्म तो आपके, ये फॉर्म आने वाला है बहुत जल्द, SSC GD आने वाला है, जैसे ही इसका रिजल्ट आएगा तुरंत दूसरी भर्ती तैयार बैठी है SSC GD की, ठीक है। सितंबर में प्रस्तावित है एग्जाम होना शायद, ठीक है। और होमगार्ड की भर्ती आने वाली, जैसे ही रिजल्ट चुनाव का आता है तुरंत होमगार्ड की भर्ती आ जाएगी। कल भी की वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताई दिया होमगार्ड में कैसे सिलेक्शन होना है, ठीक है। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में। मैं आपको साझेदारी मतलब Partnership, Partnership मतलब Partnership के क्वेश्चन, ठीक है। Partnership माने होता क्या है, साझेदारी, ठीक है। आज आपको मैं बताऊंगा साझेदारी कैसे करते हैं, ठीक है। आज मैं आपको बताऊंगा साझेदारी कैसे। देखो ये तो एक तो आपको आप लोगों के लिए UP police, RPF, home guard, SSC GD के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा आप लोगों के लिए ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं या बिजनेस कर रहे हैं या किसी चीज में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको क्या पता होना चाहिए कि हमने अगर इतना पैसा लगाया उसमें जितना भी प्रॉफिट हुआ उसमें से हमें कितना मिलेगा। तो आज अगर वीडियो लास्ट तक देखते हैं हर चीज आ गया आ जाएगी। आप कोई सा भी कहीं भी बिजनेस करें आप बहुत आसानी से निकालेंगे कितना पैसा मैंने कमाया, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं, ठीक है। जैसे पहले सुनो आराम से, जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक समझाऊंगा, ठीक है। देखो जैसे ए है, एक ए ए बी, चाहे रोहन मोहन मान लो चाहे ए बी मान लो, ए ने चार सौ रुपए लगाया, बी ने तीन सौ रुपए लगाया, ठीक है। कितने साल के लिए? एक साल के लिए, ठीक, ए ने कोई पैसा एक साल के लिए चार सौ रुपए लगाया, बी ने तीन सौ लगाया, तब ये बताइए आप, तब फायदा जो हुआ उसमें सबसे ज्यादा पैसे किसको मिलेंगे? भाई जिसने पैसा ज्यादा लगाया उसको ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा, जिसने कम मिल-, मिलाया उसको कम पैसा मिलेगा, ठीक है। तो मान लेते हैं ए ने तीन सौ लगा, वो ए ने चार सौ लगाया, बी ने तीन सौ मिलाया, ठीक है। एक साल में उनको, एक साल में उनको कितना प्रॉफिट हुआ? प्रॉफिट हुआ उनको मान लो सात सौ रुपए लाभ, ठीक है, सात सौ रुपए लाभ हुआ। अब क्वेश्चन पूछा तो ए का हिस्सा, ए का हिस्सा कितना मिलेगा और बी का हिस्सा, ठीक, सात सौ रुपए लाभ हुआ, उसमें से ए को कितना मिलेगा और बी को कितना मिलेगा। देखो अब कैसे लगा, देखो ए ने कितने लगाए थे चार सौ, बी ने लगाए थे तीन सौ, प्रॉफिट हुआ सात सौ का, ये पैसा लगाया था लेकिन लाभ हुआ सात सौ का, तो हमें ए को कितना पैसा मिलेगा? तो देखो कैसे लगा, जीरो से जीरो इनमें दोनों में से काट लो क्योंकि अनुपात में, ठीक। तो ये टोटल कितने हैं, चार तीन, चार प्लस तीन बराबर कितने हैं, चार तीन सात, यहाँ पे सात है तो सात बराबर सात सौ, तो एक बराबर सौ, ठीक है। अब ए को पैसा कितना मिलेगा चार सौ, क्योंकि यहाँ पे चार है ना, और बी, और बी को कितना मिलेगा तीन सौ, ठीक। ए को कितना मिलेगा चार सौ, बी को मिलेगा कितना तीन सौ, तीन सौ वो लगाए थे अलग है, लेकिन जो प्रॉफिट हुआ उसकी बात कर रहा, प्रॉफिट एक साल में सात सौ रुपये हो पाया, बेचारे ने सात सौ लगाया, सात सौ का ही प्रॉफिट हो पाया, ठीक है। तो कोई फायदा नहीं हुआ वैसे इसमें, क्योंकि चार सौ चार सौ मिले बात वही है भाई, सात सौ तो लगाए थे, सात सौ रुपये प्रॉफिट हुआ, लेकिन जो जिसमें लगाए थे मशीनें ऐसी नहीं खरीदी, मशीनें तो आपकी सेब बची, सात सौ रुपये तो गया, ठीक है। मान लो ये तो आपको एग्जाम्पल बताया। अब जैसे, जैसे बी ने लगाया था, जैसे ए ने लगाया, ए ने लगाया सौ रुपये, बी ने लगाया तीन सौ रुपये, ठीक है। प्रॉफिट इनको हुआ मान लो दो हजार का, कितने का हुआ दो हजार का, ठीक है। ए ने लगाया सौ रुपए और बी ने लगाया तीन सौ रुपए, प्रॉफिट हुआ दो हजार का। तो क्वेश्चन कहेगा ए का हिस्सा बताओ तो बी का हिस्सा बताओ। अब दो हजार का प्रॉफिट हुआ तो ए को कितना मिलेगा भाई, ए ने कम लगाया तो इसको कम मिलेगा, और बी को कितना मिलेगा। कुल मिला के इन्होंने कितने रुपए लगाए थे, ए ने सौ, बी ने तीन सौ। ये तो अगर इनको जोड़ेंगे तो बड़ा हो जाता, तो इनको बराबर कर लेते, सौ से सौ मतलब दो बिंदी दो बिंदी काट दे। अब एक अनुपात तीन में लगाए थे, टोटल कितना पैसा लगाया था चार, चार लगाया था, लेकिन प्रॉफिट कितना हुआ दो हजार का, चार बराबर दो हजार, तो एक बराबर कितना चार पंजे बीस, पाँच सौ, ठीक। एक बराबर पाँच सौ, तो पाँच सौ की वैल्यू एक है, तो एक की कितनी हो जाएगी यहाँ पाँच सौ रुपये ऐसे मिलेंगे, तो पाँच तीन पंद्रह ऐसे पंद्रह सौ मिलेंगे। देखो दो हजार में से पंद्रह सौ रुपये इसको मिले और पाँच सौ रुपये इसको मिले, तो भाई जो ज्यादा पैसा लगाएगा उस, उसको ज्यादा पैसे मिलेंगे। उसने ज्यादा लगाया तीन सौ लगाया तो इसे पंद्रह सौ मिले, इसने एक ही लगाया तो इसे पाँच सौ मिले। तो कुल मिला के हम बिजनेस जब करते हैं तो कैसे पता लगता है किसको कितना पैसा मिलेगा, हमने पैसा लगाया, ठीक। ये तो हो गया दो, मान लो अगर तीन चीजें हो तो तीन आदमी हो, चलो देखो मान लो तीन आदमी हो, देखो कौन है, राम, श्याम, मोहन, तीन आदमी हैं। राम ने लगाया सौ रुपए, श्याम ने लगाया दो सौ रुपए, इसने लगाया चार सौ रुपए। ठीक, टोटल फायदा कितना हुआ, टोटल देखो फायदा कितना हुआ, अट्ठाईस सौ रुपए, इतना रुपए का प्रॉफिट हुआ टोटल। तो अब बताइए ए को कितना रुपए मिलेगा, ए का हिस्सा, सी का हिस्सा पूछा, बताइए। अब ए को कितना रुपए मिला और सी को कितना रुपए मिला, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये देखो पैसा कितना कितना आ गया, एक ने सौ, बी ने दो सौ, सी ने चार सौ, मतलब मोहन ने चार सौ। ठीक है, अब मैं इसको सी मान लेता हूँ, इसको बी मान लेता हूँ, इसको ए मान लेता हूँ। ठीक है, अगर ऐसे पूछा है तो, या तो पूछ लेगा ए को राम को कितना मिला और मोहन को कितना मिला, या ए सी मान लो। ठीक, अब इन्होंने पैसा इतने लगाया तो इनको बराबर कर लो, तो ये दो बिंदी काट दो इसमें से, दो बिंदी इसमें से, दो बिंदी इसमें, तो क्वेश्चन हो गया सरल। तो एक ने ए लगाया, बी ने दो लगाया, सी ने चार लगाया। ठीक, टोटल लगाया कितना पैसा, चार दो छः एक सात, सात रुपए लगाया। प्रॉफिट कितने का हुआ है यहाँ पे, अट्ठाईस सौ का, दिखाई दे रहा है। प्रॉफिट कित, प्रॉफिट कितना का हुआ, देखो ये कितना हुआ, दो एक तीन और चार तीन सात, तो सात, यहाँ प्रॉफिट कितने का हुआ, अट्ठाईस सौ का। तो एक बराबर सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, चार सौ। अब एक की वैल्यू चार सौ आई तो बस यहाँ पे रख दो चार सौ, एक की वैल्यू चार सौ आई तो यहाँ पे रख दो, इसको कितना मिलेगा चार सौ, इसमें गुणा कर दो चार सौ, इसमें गुणा कर दो चार सौ, इसमें गुणा कर दो। ठीक है, तो ए का हिस्सा कितना हो गया चार सौ, बी का कितना हो गया आठ सौ, सी का कितना हो गया सोलह सौ। तो देखो इतना इतना रुपए मिला, कितना कितना मिला, एक को चार सौ मिला, एक को आठ सौ मिला, एक को चार चार सौ मिला। देखो सोलह आठ कितने हुए, सोलह आठ चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, टोटल अट्ठाईस सौ का ही तो प्रॉफिट हुआ था। तो एक को सोलह सौ मिल गए, एक को आठ सौ मिल गए, एक को चार सौ मिल गए। देखो मोहन को ज़्यादा फायदा हुआ, ज़्यादा फायदा क्यों हुआ, ऐसा उसने रिस्क भी तो ली थी, चार गुना पैसा भी तो लगाया था ऐसे, तो इसे सोलह सौ मिला, इसने सौ ही लगाया तो इसे चार सौ मिला। तो क्या चाहोगे आप, चार सौ लगाओगे तब ये प्रॉफिट पाओगे या सौ लगा के, तो जितना जो पैसा लगाएगा उतना उसे प्रॉफिट मिलेगा। ठीक है, ये होती है साझेदारी, जो जितना पैसा लगाएगा उतना ही उसको पैसा मिलेगा। समझ में आया, अच्छे से समझ में आया। अब इस टाइप के क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो भी मैं आपको बता दूं। स्क्रीन पे क्वेश्चन आपको लिखे दिखेंगे तो आपको उनको लगाना है। देखिए पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिखेगा, चलिए आप देखो क्वेश्चन किस टाइप से बनते हैं। ये चीजें मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता दी। अब देखो समझते रहना, जब तक ना समझ में आए हमको बताना, और क्वेश्चन लगाना। अगर आपके पास कोई भी मैथ की बुक हो या कहीं से भी साझेदारी के क्वेश्चन मिल जाते हैं आपको, तुरंत लगा डालो उनको, सेम ऐसे ही क्वेश्चन लगेंगे, ठीक। जैसे पहला क्वेश्चन है, तीन व्यक्ति साझेदारी में 600, 800 तथा 1000 रुपए लगा दें, यदि 480 का मुनाफा हुआ तो पहले व्यक्ति को कितना मिलेगा, ठीक है। जैसे मान लो तीन व्यक्ति हैं, कितने व्यक्ति हैं, तीन व्यक्ति हैं, तीन व्यक्ति हैं, जैसे एबीसी मान लो मैंने, तीन व्यक्ति, एक ने कितना लगाया 600 रुपए लगाया, एक ने कितना लगाया 800 रुपए लगाया, एक ने कितना लगाया 1000 रुपए लगाया, ठीक है। यदि 480 रुपए का, तो मुनाफा कितना हुआ, क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहा, टोटल मुनाफा कितने रुपए का हुआ, 400 रुपए का, ठीक है। ये मुनाफा है यार, इतना रुपए लगाने के बाद इतना मुनाफा इतना कम हो रहा है, कैसे कम चलेगा, ठीक है। अब देखो तो पूछा क्या है कुछ, तो पहले व्यक्ति को कितना, तो एक इसको मतलब इसको कितना रुपए मिला ये पूछा है। तो देखो इनको बराबर कर लो पहले, जहां तक कट रहे हैं तहां तक कट, एक बिंदी दो बिंदी, एक बिंदी दो बिंदी, एक बिंदी दो बिंदी, अब दो सौ कट रहे हैं, दो तीन छः, दो चौकू आठ, इससे छोटा हो जाता है, दो पंजे दस, ठीक, छोटा हो गया। अब ये देखो इनको जोड़ लो, ये टोटल कितने हो गए, ए ने मान लो पांच लगाया, इसने चार लगाया, एक तीन, छोटा कर लिया काट के भाई, पांच चार नौ नौ तीन, पांच चार नौ तीन बारह, तो बारह बराबर कितना है चार सौ, ठीक है। तो एक बराबर कितना आएगा, तो एक बराबर चार सौ बटे बारह सौ, ठीक है, बारह, ठीक। हिस्सा किसका पूछा, ए का हिस्सा पूछा, ए का हिस्सा पूछा, ए का, ए का हिस्सा यहाँ पे कितना है तीन, लेकिन लग, निकालना है तीन, तीन कम तीन, तीन चौकू बारह, चार एकम चार, तो कितना आया ए का हिस्सा सौ रुपये, ठीक है। ए का हिस्सा कितना आया सौ रुपये, ए का हिस्सा कितना आया सौ रुपये। भाई तीन के वैल्यू पीछे थी, ए का हिस्सा देखो चार सौ बटे बारह हो गए, वैल्यू इसकी पूछी थी, गुणे में तीन काट दिया, तीन चौकू बारह, चार एकम चार, चार सौ रुपये, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है, वो सौ रुपये। ऑप्शन नंबर बी देखो, ए का ऑप्शन नंबर बी कितना रुपए प्रॉफिट हो रहा है उसको, मात्र सौ रुपये मिलेंगे इसको, ठीक है, सौ रुपये, बी ऑप्शन वन का। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन लगाइए आप अपने आप, दूसरा क्वेश्चन जल्दी से आप अपने आप लगाओ, अगर आप बाकी में समझ में आया हो तो, बाकी में समझ में आया हो तो जल्दी से लगाओ, दूसरा क्वेश्चन लगाओ फटाफट। क्वेश्चन नंबर दो स्क्रीन पे दिख रहा है, दो नंबर, चलिए जल्दी से लगाइए। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है दो साझेदार एक व्यवसाय में क्रमशः, दो साझेदार हैं ए या बी मान लिया, ठीक, साझेदार में क्रमशः देखो नौ हजार एवं दस हजार पांच सौ का निवेश करता है। इसने कितना, ए ने कितना निवेश किया नौ हजार, ठीक, बी ने कितना निवेश किया, बी ने कितना निवेश किया, दस हजार पांच सौ। ठीक है, कहते पूंजी निवेश का अनुपात रेस चार सौ पचास का लाभ उसे कितना हुआ, पैंसठ सौ का, कितना हुआ, पैंसठ सौ का, इतना लाभ हुआ है, ये लाभ हुआ है। ठीक है, अब क्या करना, कुछ नहीं करना है, बस अब ऊपर वालों को बराबर कर लो, मतलब छोटा कर लो। छोटा अगर काटेंगे तो एक बिंदी दो बिंदी, एक बिंदी दो बिंदी, पांच से काटो, पांच एकम पांच, पांच अट्ठे चालीस अठारह, पांच का पाँच दूनी दस, पांच एकम पाँच, और छोटा कर लो, देखो तीन छः अठारह, तीन सत्तर इक्कीस। अब छोटा होगा नहीं, बराबर जब तक करता है तब तक काटते रहे। तो ये कितना आ गया हमारे पास, सात छः तेरह, तो तेरह, एक ने छह लगाया, एक ने सात लगाया, ठीक है, टोटल कितना लगाया, छः छः बारह एक तेरह, टोटल तेरह लगाया, लेकिन इनको लाभ कितना हो रहा है, पैंसठ सौ का, तो तेरह एकम तेरह, तेरह पच्चीस पैंसठ, ये पाँच सौ, ठीक आ गया एक बराबर पाँच सौ, तो छः बराबर कितना आ जाएगा, तो, तो छः बराबर बताओ कितना आ जाएगा, एक बराबर पाँच सौ तो छः बराबर, यहीं पे गुणा कर दो इनका, भाई इनका गुणे पाँच सौ, ये ए के वैल्यू गुणे पाँच सौ, ये बी के वैल्यू, तो ये, ये आ गया पैंतीस सौ, इनको पैंतीस सौ रुपये मिला, इनको कितना मिला तीन हजार, ठीक। तो टोटल देखो तीन तीन छः पैंसठ सौ आ गया टोटल, तीन हजार और पैंतीस सौ पैंसठ सौ आ गया लाभ, लाभ पैंसठ सौ हुआ था, इसको तीन हजार मिला, इसको पैंतीस सौ मिला। तो क्वेश्चन पूछ किसका रहा है, पूछ क्या, पूछ किसको रहा है, किसका पैसा कितना है, तो क्वेश्चन कह रहा है तो द्वितीय साझेदार को, द्वितीय मतलब कौन, बी, तो बी को कितना मिला पैंतीस सौ, पैंतीस सौ ऑप्शन किसमें है, पैंतीस सौ ऑप्शन बी। तो ये रहे साझेदारी का पहला टाइप, उम्मीद है समझ में आया होगा, उम्मीद है समझ में आया होगा। ये साझेदारी का पहला टाइप था। क्वेश्चन कैसे लगे आपको स्क्रीन पे दिखेंगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, वो आपको लगाना है घर पे। देखो सहयोग, किरण और किशोर ने एक दुकान में सत्ताईस सौ, अठारह सौ, बहत्तर सौ लगाकर दुकान खोली। एक साल के अंत में लाभ तीनों में बांटा गया। यदि किरण का लाभ अंश छत्तीस हजार है तो कुल लाभ रहा होगा। ये आप नहीं लगा पाएंगे, ठीक है, वो मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट क्लास में। इसके आगे जो भी टाइप बनेगा सब क्वेश्चन ऐसे सेम लगेंगे, मैं तरीका बता दूंगा आपको, बहुत अच्छा तरीका है, तरीका से आप, चलिए मैं बता देता हूँ, इस क्वेश्चन को बता देता हूँ, ठीक है, ये क्वेश्चन करवा देता हूँ। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर तीन देखिए अब, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, सहयोग किरण और किशोर ने एक दुकान, तीन लोगों ने एक दुकान खोली। देखो संयोग एस हो गया, किरण के हो गया, और क्या नाम किशोर, किरण और किशोर के एस हो गया, ठीक है। तीनों ने दुकान खोली। ए ने देखो कितना लगाया, सत्ताईस सौ लगाया। बी ने देखो कितना लगाया, इक्यासी सौ लगाया, इक्यासी हजार लगाया भाई, ये सत्ताईस हजार लगाया, ठीक है, हजारों में बात हुई इनकी, बहत्तर हजार लगाया, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन कह रहा है दुकान खोली, अंत के लाभ तीनों में बांटा गया। यदि किरण का लाभ, इसका लाभ दिया है, इसको कितना लाभ मिला है, छत्तीस हजार, भाई इसको छत्तीस हजार लाभ मिला, कैसे मिला है, ठीक है, लाभ कितना दिया छत्तीस हजार। पहले इनको सेम कर लो, बराबर कर लो, मतलब छोटा कर लो, बराबर तो नहीं छोटा कर लो। छोटा करेंगे तो एक बिंदी, दो बिंदी, तीन बिंदी, एक बिंदी, दो बिंदी, तीन बिंदी, दो बिंदी, तीन बिंदी। देखो तीन से कटेगा, हाँ तीन नेम सत्ताईस, तीन दूनी छः, तीन सत्तो इक्कीस, तीन दूनी छः, तीन चौको बारह, फिर से कटेगा, तीन तुर्का नौ, तीन नेम सत्ताईस, तीन आठ चौबीस, अब नहीं कटेगा बराबर, तीन कम तीन तुर्का नौ, लेकिन आठ नहीं कटेगा, ठीक है। अब देखो ए ने कितना लगाया, ए ने तीन लगाया, बी ने कितना लगाया नौ लगाया, और सी ने कितना लगाया आठ लगाया, ठीक है। ये तीनों ने लगाया, तो तीनों ने कितना लगाया, देखो तीनों ने लगाया, तीनों ने लगाया कितना आठ आठ सोलह एक सत्रह, सत्रह तीन बीस, तीनों ने बीस लगाया, तीनों ने लगाया बीस। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है ए का, देखो क्वेश्चन कह रहा है इसका किसका किशोर है, क्या नाम है, क्वेश्चन कह रहा है यदि किरण का लाभ छत्तीस हजार है, किरण कौन है, किरण ये, इसका लाभ कितना है छत्तीस हजार है, लेकिन यहाँ पे तो सिर्फ नौ है, तो नौ की वैल्यू छत्तीस हजार, तो नौ बराबर छत्तीस हजार, तो एक बराबर चार हजार, ठीक। टोटल इनने कितना लगाया था बीस, बस यही वैल्यू पूछी थी टोटल की, चार हजार का गुणा करा दो, चार बीस चौकू अस्सी, कितने जीरो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये आ गया राइट आंसर, ठीक है। तो टोटल लाभ कितना था अस्सी हजार, अस्सी हजार भाई, ये कितना छत्तीस नौ चौक छत्तीस, छत्तीस डबल जीरो तीन जीरो चार दूनी आठ, एक दो तीन चार जीरो, ठीक है चार जीरो, ठीक आठ एक दो तीन चार जीरो, तो कितना आया अस्सी हजार। ऑप्शन नंबर कौन सा है ए। ये ऐसे भाई अभी तक क्वेश्चन में तीनों का पूछा जाता, तीनों का दिया होता, लेकिन इन तीनों का दिया होता तो बीस बराबर निकालते, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है सिर्फ बी का दिया है, बी बी कितना कमाते वो फायदा कहता है छत्तीस हजार, तो नौ बराबर छत्तीस हजार, तो एक बराबर चार हजार, ठीक है। टोटल लाभ पूछना है तो चार का इसमें गुणा करा दो टोटल में, चार दूनी आठ, तो अस्सी हजार, ठीक है। तो टोटल लाभ कितना था अस्सी हजार लाभ था। तब जाके अगर मान लो टोटल लाभ अस्सी हजार आ गया, देखो टोटल लाभ अस्सी हजार है, सॉरी टोटल लाभ अस्सी हजार है, दिखाई दे रहा है यहाँ पे टोटल लाभ अस्सी हजार है, ठीक है, लेकिन अस्सी हजार, लेकिन यहाँ पे टोटल लाभ कितना है जोड़ा तो बीस हजार, तो अस्सी हजार टोटल है, बीस की वैल्यू, तो पूछा कितना है, अगर ए का निकालते तो यहाँ एक जीरो एक जीरो, दो चौकू आठ, चार हजार, चार हजार है, इसकी इसकी वैल्यू कितनी आती, चार गुणा कराते तो चार नेम छत्तीस, इसका छत्तीस हजार आ गया, ये क्वेश्चन में दिया था। यहाँ पे चार हजार का गुणा कराते तो कितना चार, इसकी वैल्यू आती बत्तीस हजार, ठीक है, और इसका कहाँ चाहती है इसकी बारह हजार। अब तीनों को जोड़ो, बारह और छत्तीस बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और बहत्तर कितना हुआ, अड़तालीस और बहत्तर, वो अड़तालीस और बत्तीस, चार आठ दो दस हासिल लगे एक पाँच तीन आठ, तो अस्सी हज़ार आ जाता है ये टोटल। ठीक, तो ये तरीका है तीनों चीज़ें जांचने का। अगर इसका पूछा जाता तो बत्तीस हज़ार आता, इसका पूछा जाता छत्तीस था ही पहले, इसका पूछते तो बारह हज़ार आता। ये तीनों का हिस्सा है। ठीक है, अगर ए का पूछते तो छत्तीस हजार, वो बी का तो छत्तीस हजार था ही, ए का पूछते तो बारह हजार, सी का पूछते तो बत्तीस हजार, टोटल पूछते तो अस्सी हजार, तो टोटल ही पूछा था। ठीक है, चारों चीजें निकल के आ गई आपके पास। ठीक है, तो अस्सी हजार ऑप्शन नंबर ए मैच कर रहा था तीन का। ठीक, अब चलो, अब क्वेश्चन नंबर चार आप लोग होमवर्क लगाएंगे, होमवर्क मैं दे रहा हूं। देखो क्वेश्चन है, तीन भागीदार एक व्यवसाय में दो हजार, पच्चीस सौ और एक हजार लगाते हैं, लाभ आठ सौ अस्सी होने पर अंतिम भागीदारी को कितना राशि मिलेगी। मतलब तीन भागीदार हैं तो अंतिम भागीदार कौन, सी होगा, तो सी का हिस्सा पूछा है। तो ए ने देखो दो हजार लगाया, बी ने पच्चीस सौ लगाया, सी ने एक हजार लगाया, तो तीनों का, तीनों को लाभ कितना हुआ आठ सौ अस्सी होने पर, तो अंतिम भागीदार को कितना रुपए मिला। तो ये क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, क्लास थोड़ी छोटी रही है ताकि आप लोग सर से ऊपर ना जाए, जो चीजें समझ में आई उस टाइप के क्वेश्चन आप लगाओ। सारे टाइप बताऊंगा, सब इसी टाइप से क्वेश्चन होंगे, बस थोड़ा सा समझना होगा, अब वो मैं समझा के जाऊंगा। अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो के लास्ट में कमेंट जरूर करना कि सर आज समझ में नहीं आया, तो कल हंड्रेड परसेंट आपको समझा के ही जाऊंगा। अगर आज में थोड़ा बहुत भी समझ में आया तो बहुत है दोस्त, पहली क्लास में अगर इतना जल्दी समझ में आ जाए तो फिर हम तो टैलेंटेड हो जाएंगे। ठीक, जितना भी समझ में आया होगा उतना अच्छी बात है, जिसको बिल्कुल नहीं समझ में आया वो कमेंट जरूर करना, बिल्कुल नहीं समझ में आया मैं इस क्लास में समझा के जाऊंगा, वरना मेरा पढ़ा, पढ़ाना व्यर्थ है। समझ में नहीं आया तो हमारा पढ़ाना फायदा क्या है। ठीक है, तो दोस्त कमेंट करना, आप बताना अगर समझ में नहीं आएगा। ठीक, तो आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, बने रहिए हमारे साथ आगे के लिए ताकि आप लोग अच्छे से सीख पाएं और मैं सिखाने की कोशिश। तो आज रीजनिंग की भी क्लास आ गई, जो भी क्लास है आप आएगी मैं कोशिश करता हूँ देता रहता हूँ, क्योंकि यार ड्यूटी के साथ जितना सिलेबस मैं दे पाता हूँ उतना मेरे लिए तो बहुत है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा इससे भी ज़्यादा देने। ठीक है, तो आज के लिए यहीं बंद करते हैं क्लास। ठीक है, तो क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट में बताना, कोई भी दिक्कत समस्या आई हो इस क्लास में तो कमेंट करके जरूर बताना। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत। ठीक है दोस्त, चलता हूँ।